नीता का परिवार उसकी शादी कराना चाता है पर नीता को अपने बॉइफ्रेंट से ही शादी करनी होती है जिसके लिए परिवार तयार नहीं होता इन्हीं सब उल्जनों के बीच नीता के पापा उसकी मर्जी के खिलाफ राघव और नीता की शादी करा देते हैं अपने गुस्षे के चलते नीता शादे के अगले ही दिन से परिवार में सबको उल्टे जवाब देना, किसी की कोई बात ना सुनना और अपने मन मुताबिक रहना शुरू कर देती है जिससे घर में सबको दिक कत होती है लेकिन नीता को कोई कुछ नहीं बोलता एक दिन सास नीता के पास आती है बहु? की गल? तुसे कीवे नाल या किसी गल से नराज हो? तुहानू मेरी फिक्र करन दी कोई लोड नी, मैं ठीका ऐसा बोल नीता वहाँ से चली जाती है पर सास की बाद उसके मन में रह जाती है शादी के अगले दिन से ही मैं सब्दे नाल किनना ओखा भी हैव किता फिर भी या मेरे तो इनने प्यार नाल गल किवे कर सक दिया मानू नफरत करनी नहीं आऊंदी ऐस करके वो सोचती है कि एक ना एक दिन तुहाड़ा गुस सभी खत्म हो जाऊगा इहां कदे नहीं हो सक्दा इससे पहले राघव कुछ बोलता नीटा का मूबाइल बजने लगता है जिस पर राघव वहाँ से चला जाता है और नीटा फोन पर बात करने लगती है जिसके बाद अगले दिन से नीटा की जैसे ही आत्मा बदल गई हो वो बिना किसी के बुले गर के सारी काम कर देती है उसकी ऐसी काया पलट देख रागव और उसकी मा हैरान रह जाते है बहू तब यच्छ ब्यत्ता ठीक सी तब यच्छ दो मा मैंनू लगदा आ इस दा दिमाग हिल गया ए तुसे दोनों किये गल करी जान दे हो मैं ठीक आँ ते मेरा दिमाग भी बस आज रियलाइज हो गया कि मैं अपने गुस्से विच किना प्यारा परिवार ठुकरा रही सी नीता की बात सुनकर से बहुत खुश होते हैं और अब नीता सास की सेवा से लेकर पति की हर बात मानने लगती है जिसकी वज़े से कुछी समय में घर की सारी भाग दोड उसके हाथों में आ जाती है उसी के साथ सास और रागों भी हर काम के लिए नीता पर ही डिपेंड हो जाते हैं नीता मेरा लाटटोप कित्थे आ बहु मेरे दवाईया अब नीता अच्छी पत्नी और सर्वगुण संपन्नम बहु बन गई होती है और इसी तरह विश्वास जीतते हुए एक दिन तिजोरी की चाबियां भी उसके हाथ में आ जाती है एहुई नगल हुन आएगा ज़ंद की विच्चिस्वाद तिजोरी की चाबियां हाथ में आती ही नीता एक राद सास और पती के सूती ही सारे गैने और कैश लेकर घर छोड़ अपने बॉइफरिंड के पास चली जाती है रवी मैं आ गई अब सानू कोई अलग नहीं कर सकदा तिविख मैं सारी जलरीत कैश भी साथ ले आई मैं तेरे तो प्यार कर दिया ता करके सिसुराल छड़ाई और एक तूआ जो पैसो दे आगे कुछ भी नहीं देखदा ओ मारानी अपने काम दो काम रख मेरे ते जुबान लडान दी ज़रूरत नहीं वरना इस गर तो बाहर कर देना है ए मैरा गरा तेरा सिसुराल नहीं जीवे मने किया रहा ली इतरहन लाई हाथ चला जुबान नहीं रवी की बाते सुन नीता के सिर पर जैसे आसमान ही तूट जाता है एक तेरे करके मैंने अपने मा भीयो नाल उस भले चंगे सिसुराल नुपी धोखा दिता ते तूट परे मेरी ही गलतिया जे अखा उत्ते ते तेरे प्यार दा परदा डाल बस दिन फोन ते तेरी गलना विचा गई जे नहीं आउंदी ता आज खुशी नाल उते ही बैठी ह कोनी सी ए भाशन उन ना दियो जिस्ते इसका फरक पड़े मेरे कॉल नाटंगे नहीं रवी वहां से चला जाता है और नीता रोती पच्टाती वहीं बैठ जाती है घर कैसे वापस जाए इसी डर से नीता रवी का घर छोड़ नहीं सकती इसी तरह दिन बीठते हैं और उनी के साथ हालात बच से बत्तर होते जाते हैं अब रवी पैसों और अपनी मन माने के लिए नीता के साथ मार पिट भी शुरू कर देता है जिससे परिशान होकर एक दिन नीता उसे छोड़ अपने ससुराल वापस आ जाती है जिससे वहां देख रागव गुस्से से लाल हो जाता है हूनी थे की ले नाया हमारी जिन्दगी के साथ घरता तो पहले ही बरबाद कर गई सी जान दिया मेरी गलती माव फिलायक नहीं मैं कमली सी उस धोंगी नू सच्चा प्यार दे इस सच्चे प्यार नू बहुत समझती बैची मैंनू माव कर दो जे मेरी नूरानी समझ गई या कि उस तो गलती हुया फिर किस बात का रूस ना मनाना केड़ी नूरानी रानी बोलन जोगा इसने केड़े जंडे गाड़ दिये मा याद कर तेरे घर विच चोरी कर बहुत पत्नी सब रिष्टे तोड़ भाग गई सी और फिर की मानता रहिया गलती हो गई सी एक गलती ता रब भी माफ कर दीता ते तू और मैं ता सिर्फ इंसान ही आ माफ कर दे मैं बोल रहिया ये दोबारा कदी कोई गलती नहीं करेगी इस ना नहीं ता मेरा ही भरोसा कर ले ठीका जीवे तुहानू ठीक लगे पर इसे बोल देई मेरे कोलो कोई उमीद ना रखे तुसी जीवे कहोगे अपसास हर रोज रागो को मनाने की कोई ना कोई नई तिक्डम बता कर नीता को उसके पास भीशती रहती है जिससे कुछ समय बाद नीता का पच्टावा और कोशिशे देख कर रागो भी उसे माफ कर देता है